बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel Malik Naeem entertainment. Viewers, आज आपको हम Charsi karahi बनाने का तरीका बताएंगे, वो भी देसी मुर्ग का। बिना टाइम वेस्ट किए हमारे साथ चलिए, आपको बताएं कैसे तैयार किया। व्यूअर्स, चिकन Charsi karahi की रेसिपी आपने बहुत सारी देखी होंगी, लेकिन देसी मुर्गे की जो Charsi karahi की रेसिपी है वो आप फर्स्ट टाइम देख रहे होंगे। तो चलिए आपको बताएं कि हमने 500 ग्राम देसी मुर्गा लिया है, 6 बड़े टमाटर लिए हैं, उनको दो हिस्सों में डिवाइड कर लिया है। 4 अदद हमने सब्ज़ मिर्चें ली हैं जिनको हमने दो हिस्सों में काट लिया है लंबाई में। उसके बाद हमारे पास काली मिर्च पाउडर है, लहसुन जो है वो 5 से 6 पलियाँ हैं, उनको हमने पीस लिया है, नमक है, उसके बाद एक प्याली हमारे पास ऑयल की है। आइए आपको बताएं हमने कैसे तैयार की। सबसे पहले हम एक कढ़ाई लेंगे, उसमें ऑयल डाल देंगे और उसको अच्छी तरह गर्म करेंगे। ऑयल को अच्छी तरह गर्म करने के बाद अब हम उसमें जो है वो चिकन डाल देंगे। चिकन डालने के साथ साथ आपने जो है वो चम्मच भी हिलाते रहना है ताकि जो है वो नीचे से जो गोश्त वो लग ना जाए। ये देखें, सारा गोश्त हमने डाल दी है। अब हम इसको अच्छी तरह जो है वो मिक्स करेंगे। चिकन को अच्छी तरह हम भूनेंगे और इसको हम डार्क ब्राउन करेंगे। जब तक डार्क ब्राउन नहीं होगा हम इसको भूनते रहेंगे। माशाल्लाह जी, ये देखें चिकन का कलर चेंज होना शुरू हो गया है, क्योंकि देसी चिकन है, थोड़ा सा टाइम लेगा। ये देखें, इसको जो है आपने चम्मच मुसलसल हिलाते रहना है ताकि ये नीचे से लग ना जाए, क्योंकि ये हम ऑयल में जो है इसको भून रहे हैं। अब हम इसको जो है इसमें हस्ब ज़रूरत नमक डाल देंगे। नमक डालने के बाद हम इसको जो है अच्छी तरह मिक्स करेंगे। चिकन भी हमारा जो है वो ब्राउन होना शुरू हो चुका है और जब तक ये डार्क ब्राउन होगा तो हम इसको जो है इसमें भूनते रहेंगे। चिकन हमारा जो है वो डार्क ब्राउन होना शुरू हो गया है। ये देखिए माशाल्लाह कितना खूबसूरत कलर आ चुका है। अब हम इसमें जो है वो लहसुन में पानी हम मिक्स करेंगे 2 से 3 चम्मच और इसमें डाल देंगे, अच्छी तरह इसको मिक्स करेंगे। लहसुन में आपने जो है वो 2 से 3 टेबल स्पून पानी लाजमी मिक्स करना है, क्योंकि जो है पानी हमने इसमें नहीं डाला तो लहसुन का पानी जो है वो उसमें डालना है आपने। अब हम मज़ीद 2 से 3 मिनट इसको भूनेंगे ताकि लहसुन का जो टेस्ट है वो भी इसमें आ जाए और चिकन जो है वो अच्छी तरह जो है हमारा गल जाए। माशाअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, ये देखें जी चिकन हमारा बिल्कुल गल चुका है, पक चुका है। अब हम इसमें जो है वो टमाटर डालेंगे। ये देखें जी, 6 बड़े टमाटर लिए थे, उनको 200 में डिवाइड हमने कर लिया था। इनको इस तरह रख देंगे और हम इसको ऊपर से ढक देंगे ताकि भाप के ज़रिए ये नरम हो जाएं और अब इसका बाद में हम इसका छिलका उतार लेंगे। अब हम अपनी कढ़ाई को जो है वो ढक्कन के ज़रिए ढक देंगे और 5 मिनट के लिए जो है वो भाप के ऊपर इसको पकाएंगे ताकि जो है टमाटर जो है वो अच्छी तरह नरम हो जाएँ। ये देखें जी माशाअल्लाह टमाटर नरम हो चुके हैं। अब इनको जो है एक एक करके इनका छिलका उतार लेंगे। ये देखें माशाअल्लाह ज़बरदस्त कितना जो है वो नरम हो चुके हैं। टमाटर आपने जो है वो रेड कलर के लेने हैं ताकि जो है वो कम वक्त लें और जल्दी से नरम हो जाएं, ताकि जो है अच्छी तरह इसमें वो मिक्स भी हो जाएं। ये तमाम जो है टमाटरों के हम छिलके उतार लेंगे और चमचे के साथ अच्छी तरह इसको जो है वो मिक्स करेंगे। ये देखें, इस तरह आपने मिक्स करना है ताकि ये मैश हो जाएँ।
ये देखें जी माशाल्लाह टमाटर जो है वो अच्छी तरह मिक्स हो चुके हैं। ये देखें इस तरह जो है वो तमाम टमाटर इसमें हल हो जाएंगे, मिक्स हो जाएंगे। और अगर आपको लग रहा है कि ऑयल आपका ज़्यादा है तो आप जो है वो ऑयल इसमें से निकाल लें। अभी ऑयल हमें थोड़ा सा ज़्यादा लग रहा है तो हम ऑयल इसमें से थोड़ा सा निकाल लेंगे। ये देखें जी टमाटर जो है वो अच्छी तरह मिक्स हो चुके हैं। ये देखें टमाटरों ने अपना पानी भी छोड़ दिया है। अब जब तक टमाटरों का पानी खुश्क नहीं होता तो हम इसको मज़ीद पकाएंगे ताकि टमाटरों का पानी खुश्क हो जाए और ऑयल थोड़ा सा ज़्यादा लग रहा है तो ऑयल हम इसमें से निकाल लेंगे। अब हम इसमें 2 से 3 अदद जो है वो लंबाई में कटी हुई हरी मिर्च डाल देंगे और 2 से 3 मिनट के लिए मज़ीद इसको पकाएंगे ताकि मिर्चों का टेस्ट भी इसमें आ जाए। देखिए माशाल्लाह कितना खूबसूरत कलर आ चुका है और बहुत ही मज़े की और टेस्टी किस्म की जो है वो डिश तैयार होने वाली है। चिकन को अच्छी तरह फ्राई करने के बाद जो है हमने ऑयल निकाल लिया है, क्योंकि ऑयल थोड़ा ज़्यादा था तो हस्ब ज़रूरत हमने उसमें रहने दिया जितना हमें ज़रूरत था। अब हम जो है हाफ़ टेबल स्पून काली मिर्च पाउडर डालेंगे और हम इसको अच्छी तरह मिक्स करेंगे। हाफ़ टेबल स्पून जो है वो काली मिर्च पाउडर डालने के बाद इसको अच्छी तरह मिक्स करेंगे। देखें माशाल्लाह चिकन बिल्कुल हमारा तैयार है और कुछ ही मिनटों में हम आपको डिश आउट करके दिखाएंगे।
ये देखें जी चिकन Charsi karahi, वो भी देसी मुर्गे की, बिल्कुल तैयार है। अब हम आपको डिश आउट करके दिखाएंगे। ये लें जी चिकन Charsi karahi बिल्कुल तैयार है, बहुत ही कम वक्त में तैयार हुई है। हमारी रेसिपी अगर आपको पसंद आए तो हमारे चैनल को ज़रूर लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ बेल आइकन का बटन लाजमी प्रेस करें ताकि हर नए आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। अल्लाह हाफिज़।